Hello friends, welcome to my YouTube channel Pregnancy Tips India, your ultimate friend during pregnancy. Pregnancy में हम क्या सोचते हैं, कैसे रहते हैं, कितना तनाव लेते हैं, इस सब का असर हमारे होने वाले बच्चे पर पड़ता है। तो ऐसे में हम क्या पढ़ते हैं, इसका भी असर हमारे होने वाले बच्चे पर पड़ता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि pregnancy के दौरान आपको क्या Padhna Chahiye, इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और आपको अपनी pregnancy के दौरान किस तरह की किताबें पढ़नी चाहिए ताकि आपका होने वाला बच्चा बुद्धिमान और तेज गुणों वाला हो। तो चलिए सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं कि pregnancy के दौरान आपको क्यों Padhna Chahiye. आपको ये तो पता ही होगा कि डिलीवरी से पहले ही बच्चा अपनी माँ को पहचानने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बच्चा pregnancy में ही अपनी माँ से इतना जुड़ जाता है कि वो उसकी आवाज़ महसूस कर सकता है। तो ऐसे में आप जो भी पढ़ेंगी उसका असर आपके बच्चे पर पड़ेगा और आप जो भी पढ़ती हैं उसे बोलकर पढ़ें ताकि आपका बच्चा आपकी बातों को सुन सके और समझ सके। Pregnancy के दौरान वैसे भी महिलाओं को मूड स्विंग्स होना बहुत ज़्यादा होता है और ऐसे में यदि आप कुछ पढ़ेंगी तो वो आपके लिए भी अच्छा होगा और आपका मन भी शांत रहेगा। साथ ही साथ बच्चे का दिमागी विकास भी काफ़ी तेज़ी से होगा। अब बात कर लेते हैं कि आपको किस तरह की किताबें पढ़नी चाहिए। Pregnancy के दौरान आपका मन बहुत अशांत होता है, बहुत अजीब-अजीब से ख्याल आने लगते हैं। तो ऐसे में आपको धार्मिक ग्रंथ जैसे कि रामायण वगैरह पढ़नी चाहिए। इससे आपका मन तो शांत होगा ही और बच्चे का स्वभाव भी धार्मिक होता चला जाएगा और वो काफ़ी संस्कारी पैदा होगा। Pregnancy के समय अगर हो सके तो आप बेबी केयर से रिलेटेड किताबें ज़रूर पढ़ें। इससे आपकी नॉलेज भी बढ़ेगी और आपको pregnancy के दौरान जो परेशानियां होती हैं उनके बारे में भी जानकारी मिल जाएगी। Pregnancy के समय महिलाएं अपने बच्चे के बारे में सोचती ही रहती हैं और इस कदर तक सोचती हैं कि पूरा वक्त बस इसी सोच में निकल जाता है कि क्या होगा, कैसे होगा, बच्चा कैसा होगा, बस यही सब कुछ। इसमें आप बच्चे से रिलेटेड भी किताबें पढ़ सकती हैं, आप अपनी मनपसंद कॉमिक्स भी पढ़ सकती हैं। एक तो इससे आपको अपने बचपन की याद आएगी और आपका दिमाग भी अपने बचपन के पलों को इस समय महसूस करके शांत हो जाएगा। आप pregnancy के दौरान बच्चे की कहानियां भी पढ़ सकती हैं, जैसे कि पंचतंत्र वगैरह, इस सब की कहानियां आप पढ़ सकती हैं ताकि जब आपका बच्चा हो जाए तो आप उसको कुछ मज़ेदार कहानियां सुना सकें। Pregnancy के दौरान आप हॉरर और डरावनी कहानियां ना तो पढ़ें और ना देखें, क्योंकि इससे आपको डर लग सकता है, उसके साथ-साथ आपके बच्चे को भी लग सकता है, उस पर भी इसका काफ़ी असर पड़ेगा। दोस्तों, बच्चा अपनी माँ के गर्भ में काफ़ी बातें सीख लेता है। जैसा कि शास्त्रों में कहा गया है कि अभिमन्यु ने चक्रव्यूह को तोड़ने का राज माँ के गर्भ में ही सीख लिया था। इसलिए आप जो भी पढ़ती हैं उसका असर सीधा-सीधा आपके बच्चे पर पड़ता है।
उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो फिर इसको लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिले। यदि आपके पास कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में हमसे ज़रूर पूछें, हम आपके हर सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए।